tum sahi keh rhe ho को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। और ऐसे ही कुछ और सेंटेंसेस को इंग्लिश में कैसे बोला जाता है ये भी सीख लेते हैं। तुम सही कह रहे हो को इंग्लिश में आप कह सकते हैं you are right, you are right. या अगर आप ये कहना चाहें कि तुम सही कह रहे हो फिल्म सात बजे शुरू होती है, तो आप कह सकते हैं you are right, the movie starts at seven P M. You are right, the movie starts at seven P M. या एक बातचीत हम समझ लेते हैं, जैसे कि कोई आपसे कहता है क्या तुम्हें लगता है कि यह सबसे अच्छा मार्ग है या सबसे अच्छा रास्ता है, तो उसके लिए आप कह सकते हैं do you think this is the best route to take. और इसके जवाब में आप कहें कि आप सही कह रहे हैं या आप ठीक हैं, तो आप कह सकते हैं yes you are right, yes you are right, यानी कि हाँ तुम ठीक कह रहे हो। या फिर अगर आप ये कहना चाहें कि तुम सही कह रहे हो, मौसम का पूर्वानुमान दिन भर में बाद में बारिश का अनुमान लगा रहा है, तो आप कह सकते हैं you are right, the weather forecast predicts rain later in the day. या अगर आप ये कहना चाहें कि तुम सही कह रहे हो, निर्देश अस्पष्ट थे और मुझे स्पष्टीकरण की आवश्यकता है, तो आप कह सकते हैं you are right, the instructions were unclear and I need clarification.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।